नमस्कार। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के बाद मिली करारी हार के बाद कांग्रेस पार्टी में इस्तीफों का दौर शुरू हो गया है। इसकी शुरुआत हुई है कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया से। कई दिनों से चर्चाएं थी कि जल्दी ही प्रदेश कांग्रेस में बड़ा बदलाव हो सकता है। आज इसका श्री गणेश हो गया। हालांकि दीपक बाबरिया ने इस्तीफा खुद दिया है। उन्होंने अपने इस्तीफे में स्वस्थ कारणों को जिम्मेदार ठहराया है, लेकिन हरिभूमि के सूत्र बताते हैं कि उनसे इस्तीफा मांग लिया गया था। दीपक बाबरिया ने अपने इस्तीफे में लिखा कि वो स्वस्थ कारणों से हरियाणा में समय नहीं दे पा रहे हैं। अगर उनकी जगह किसी और को प्रभारी बना दिया जाए तो बेहतर रहेगा। लेकिन हमारे सूत्र बताते हैं कि प्रदेश विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद पूरी प्रदेश कांग्रेस सख्ते में है। आलाकमान के मिजाज भी बहुत सख्त हो गए हैं, जिससे लगातार यह दबाव बन रहा है कि नेता अपना अपना पद छोड़ें। इसकी शुरुआत दीपक बाबरिया ने कर दी है। प्रदेश में अमूलचूल परिवर्तन होगा यह तय है। कांग्रेस आलाकमान लगातार इस पर मंथन कर रहा है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रभारी मल्लिकार्जुन खड़गे लगातार तीन बार ऐसी बैठकें कर चुके हैं कि हरियाणा कांग्रेस में क्या-क्या बदलाव किया जाए। इससे कुमारी शैलजा, भूपेंद्र हुड्डा दोनों ही खेमे परेशान हैं। हार का जिम्मेदार कौन है यह तो अभी आलाकमान ने तय नहीं किया है, लेकिन राहुल गांधी ने अपने तेवरों में यह दर्शा दिया है कि वो खासे नाराज हैं। राहुल गांधी ने मीटिंग में साफ शब्दों में कहा था कि प्रदेश के नेताओं के लिए अपना अहम बड़ा है, उनके अपने निजी स्वार्थ पार्टी से कहीं बड़े हैं। इसके बाद अब दीपक बाबरिया ने इस्तीफे का श्री गणेश कर दिया है। अगले कुछ दिनों में और भी कई इस्तीफे हो सकते हैं। अभी यह तय किया जाना बाकी है कि कांग्रेस विधायक दल का नेता कौन होगा, उस पर भी पेंच फंसा है। आलाकमान इस नियुक्ति के पीछे कड़े संदेश देने की तैयारी में है। चर्चाएं यह भी है कि किसी ऐसे नेता को विधायक दल का नेता बनाया जाएगा जो ना कुमारी शैलजा के गुट से होगा और ना ही हुड्डा के गुट से होगा, लेकिन अभी तक नाम समझ में नहीं आ रहा है। चर्चाएं पहले तो यह थी कि भूपेंद्र हुड्डा ही विधायक दल के नेता होंगे, लेकिन कांग्रेस के तेवरों को देख करके ऐसा सहज नहीं लग रहा। अभी इंतजार करना होगा कि कांग्रेस में और क्या उथल-पुथल होती है। अगले एक दो दिनों में कई इस्तीफे हो सकते हैं, बड़ा बदलाव हो सकता है। पार्टी ऐसे चेहरों पर दाव खेलने की तैयारी में है जो बिल्कुल नए हैं, ताकि गुटबाजी को यहीं विराम दिया जा सके।
बाबरिया के इस्तीफे पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपकी प्रतिक्रियाएं हमारा मार्गदर्शन करती हैं। अगर प्रोग्राम अच्छा लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। नमस्कार।